गाइस जैसा कि आपको पता होगा कि मार्वल की much awaited film Spiderman no way home release होने वाली है और फैंस के बीच में जो स्पाइडरमैन के फैंस हैं, मार्वल के फैंस हैं, सब में एक बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट बनी हुई है इस फिल्म को लेकर। और इसका बहुत ही इंटरेस्टिंग रीज़न है कि सब लोग जानना चाहते हैं क्या इसमें तीन स्पाइडरमैन हमें देखने को मिलेंगे या सिर्फ एक ही स्पाइडरमैन देखने को मिलेगा। क्योंकि दोस्तों मार्वल ने जो सस्पेंस बना रखा है इस चीज़ को लेकर कि भाई इसके अंदर सिर्फ एक ही स्पाइडरमैन है, लेकिन फैंस को पता चल चुका है, कुछ लीक फुटेज आई है जिनसे ये पता चलता है कि इस मूवी में तीन यूनिवर्स हैं तो तीन स्पाइडरमैन देखने को मिलेंगे। लेकिन मार्वल पूरी कोशिश कर रहा है, दो ट्रेलर आ गए लेकिन वो पता नहीं लगने दे रहा कि इसमें दो स्पाइडरमैन और है या नहीं। तो ये सबसे बड़ा सस्पेंस बना हुआ है और इसीलिए इस मूवी की बहुत ज़्यादा हाइप हो चुकी है। अब दोस्तों यहाँ पर ना ये फिल्म रिलीज होने वाली है सतारह सत्रह दिसंबर को, लेकिन दोस्तों और ये इंडिया में भी सत्रह दिसंबर को रिलीज होने वाली थी जैसे कि USA में होने वाली है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर सोनी पिक्चर्स एंटरटेनमेंट इंडिया ने ये फैसला लिया है कि वो एक दिन पहले, USA से एक दिन पहले यानी कि सोलह दिसंबर को ये फिल्म रिलीज कर देंगे। जी हाँ दोस्तों, जो कि इंडियन मार्वल फैंस के लिए बहुत ही बढ़िया न्यूज़ है। आप इसके बारे में क्या सोचते हो गाइस, नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा।